friends, आज हम लोग सीखने वाले हैं कि lcm कैसे ज्ञात किया जाता है bhag vidhi से। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले lcm ज्ञात करने से पहले आपको अभाज्य संख्या के बारे में जानना होगा। अभाज्य संख्या वैसी संख्या है जो अपने अलावा किसी और संख्या से भाग नहीं लगे। जैसे अभाज्य संख्या में हम लोग क्या हो जाएगा लिखेंगे, अभाज्य संख्या में लिखेंगे दो, तीन, पाँच, सात इत्यादि, ये सब इसी सब संख्या से हम लोग भाग देना पड़ेगा किसमें, तो ये दी गई संख्या, तब हम लोग क्या निकालेंगे lcm. तो यहाँ पर है बारह, अठारह, नौ, इसमें सबसे पहले हम दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या से लगाएंगे, दो से लगाते हैं तो यहाँ पर दो से लगाएं तो दो को कितने बार पढ़ेंगे कि बारह आ जाएगा, छः बार पढ़ेंगे, कितने बार, छः बार, दो छक बारह। उसी प्रकार दो नमा अठारह, अब तो नौ नहीं आ रहा तो इसको नौ को उसी तरह लिख देंगे। और lcm बनाते समय एक बात और आप ध्यान दीजिएगा, जब तक नहीं दो संख्या में भाग लगे यानी विभाजन नहीं हो तब तक उससे नहीं लगाएंगे। यहाँ पर दो संख्या बारह और अठारह में दो से भाग लग रहा था इसलिए दो को लगाएं, लेकिन अगर इसी में बारह और नौ रहता तो दो से नहीं लगाते हैं। उसी प्रकार आगे की ओर बढ़ेंगे, अब आगे है छः नौ नौ, अब हम लोग दो से लगाते हैं, दो से छः में लग जाता है लेकिन नौ में नहीं लगता, इसलिए दो से नहीं लगाएंगे, अगली अभाज्य संख्या से लगाएंगे। अगली अभाज्य संख्या क्या है, तीन, तो तीन से लगाते हैं, तीन दूनी छः, तीन तिया नौ, तीन बार में, फिर तीन तिया नौ, फिर इसको अगली बार में लगाएंगे तीन से, क्योंकि यहाँ तीन डबल बार आ रहा है और दो से तो लगेगा ही नहीं, तो यहाँ पर दो तीन से नहीं लगा तो जो संख्या नहीं लगा उसको उसी प्रकार लिख देंगे। उसके बाद तीन एकम तीन हो जाएगा, फिर तीन एकम तीन। अब हम लोग नहीं लगाएंगे किसी संख्या से क्योंकि दो अकेला ही है। अब सबको गुना करना है, तो गुना कैसे करते हैं तो ध्यान से देखिए। सबसे पहले अपना दो लिखेंगे, दो गुना तीन गुना तीन गुना दो, और एक एक को नहीं लिखते हैं। अब सभी को गुना करके लिख दीजिए। गुना करने के बाद दो तिया छः, छः तिया अठारह, अठारह दूना छत्तीस, छत्तीस आया, छत्तीस हमें जो आया वो क्या हो गया, lcm हो गया। ठीक, इसी प्रकार अगला क्वेश्चन बनाएंगे। इससे पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है अठारह बीस पच्चीस, तो सबसे पहले हम किससे लगाएंगे, दो से। देखिए दो से ही क्यों लगाते हैं, दो सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, एक से लगाएंगे नहीं, तीन से लगा सकते हैं, पाँच से भी लगा सकते हैं, लेकिन सबसे पहले छोटी संख्या से लगाते हैं। तो यहाँ पर दो से लगाएंगे, दो नमा अठारह हो जाएगा, उसके बाद दो दहे के बीस। अब पच्चीस में नहीं लगता है दोस्तों, पच्चीस को पच्चीस ही लिख देंगे। फिर आगे की क्रम में बढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए दो से लगाते हैं तो दस में लग जाता है, लेकिन पच्चीस और नौ में नहीं लगता, इसलिए दो से नहीं लगाएंगे। फिर चलते हैं दो के बाद वाला तीन है, तो तीन से लगाते हैं तो नौ में लगता है, लेकिन और अन्य में नहीं लगता, यानी एक में ही भाग लगता है, इसलिए तीन से भी नहीं लगाएंगे। तो उसके अगला क्या है, पाँच, पाँच से लगाते हैं तो यहाँ पर देखिए पाँच से दस में भी और पच्चीस में भी लग रहा है, तो नौ में नहीं लग रहा है, तो नौ को उसी प्रकार लिख देंगे। पाँच दूनी कितना होता है, दस, पचे पच्चीस। अब देखिए ना ही ये दो से लग रहा है क्योंकि एक ही दो है केवल, नौ है पाँच है। हम क्या बताएं कि दो संख्या होनी चाहिए। यहाँ पर दो संख्या थी अठारह और बीस, तब दो से लगाएं, यानी वैसी संख्या से विभाजन करेंगे जिसका विभाजन में दो होना है। तो अब देखिए दो या दो से अधिक हो सकता है। फिर यहाँ पर अब किसी से नहीं लगेगा, अब इसको क्या करेंगे, सबको गुना कर देंगे। दो गुना पाँच गुना नौ गुना दो गुना पाँच, जी हाँ, तो इसको गुना करेंगे दो पच्चे दस, दस नमा नब्बे, नब्बे हो गया। फिर दो पच्चे दस, तो नब्बे दहें नौ सौ होता है। कितना होता है, नौ सौ। इस प्रकार आसानी से आप lcm बना सकते हैं। अब हम इसी में कुछ अगले एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। तो इस वीडियो पर अभी तक बने हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। जैसे कि अगला क्वेश्चन ये है बारह चौबीस चालीस बत्तीस, इसमें लगाना है हमको। इसमें कैसे लगाएंगे तो देखिए, सबसे पहले दो से लगाएंगे, क्योंकि दो में बारह से लग जाता है, चौबीस चालीस बत्तीस सब में लग जाता है। तो दो से लगाएं तो दो छक बारह हो गया, दो से बारह बार में चौबीस आता है, दो से बीस बार में चालीस आता है, दो से सोलह बार में बत्तीस आता है। फिर अगली संख्या से लगाएंगे। अब देखिए अभी भी दो से दो तिया छः, दो छक बारह, दो से लग रहा है, दो संख्या में कम से कम लगना, उससे अगली संख्या में लगे तो अच्छी बात है। तो दो तिया छः हो जाएगा, दो छक बारह हो जाएगा, फिर दो से दस बार में बीस, दो आठ सोलह। फिर यहाँ पर देख रहे हैं दो से लग रहा है छः और दस आठ में, तो दो से लगाएंगे। तीन को अब कुछ नहीं करेंगे, तीन अपने जगह पर लिखा जाएगा, दो तिया छः, दो पच्चे दस, दो चौक आठ। फिर आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ते हुए आपको फिर यहाँ पर दो से देखिए नहीं लगेगा। अब क्यों, क्योंकि चार में दो से विभाज्य है लेकिन तीन में नहीं है, इसलिए तीन से लगाएंगे। तीन एकम तीन, फिर तीन एकम तीन, पाँच, इसको चार लिख देंगे। अब किसी संख्या से भाग नहीं लग रहा है, क्यों नहीं लग रहा है, चार से लगाएं तो केवल एक ही है, चार सौ तो ऐसे भी नहीं लगाना क्योंकि चार अभाज्य संख्या नहीं है। ये मैं आपको जेन्युइन तरीका बता रहा हूँ, आपको इस तरह बनाइएगा तो कभी गलत नहीं होगा। तो देखिए आप सबको गुना कर देंगे, दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच गुना चार, गुना करने पर कितना हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस। थोड़ा छोटा छोटा अंक लेकर गुना करें ताकि दिक्कत ना हो। चौबीस गुना बीस, चौबीस गुना अड़तालीस होता है तो अड़तालीस लिख देंगे, एक जीरो दे देंगे, नहीं चार सौ अस्सी। I hope कि आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा हो। यदि आप ये समझ गए हैं तो आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसे आप बनाकर कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे इस तरह के वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।